सो गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, स्वागत है आपका आज के हमारे इस सेशन में। और जैसा आप सबको मालूम है कि कल हायर सेकेंडरी का रिजल्ट आ चुका है और बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। आ, बहुत सारे बच्चों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। इवन हमारे इंस्टीट्यूट में भी पोटेंशियल एंड कॉन्सेप्ट एजुकेशन में हमने हंड्रेड परसेंट हायर सेकेंडरी का रिजल्ट दिया है। और आप सबको मालूम है कि सेवनटीन्थ को नीट का एग्ज़ाम होने वाला है एंड ये छोटा सा टाइम गैप मिल रहा है between your result to NEET examination, इसको कैसे अच्छे से यूटिलाइज आप कर पाएँ ताकि आपके नीट का स्कोर मैक्सिमाइज हो पाए, इस बात के डिस्कशन के लिए आज हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं, जिनको किसी तारीफ़ की ज़रूरत नहीं है, आप सभी ऑलरेडी उनसे नोन हैं। हमारे साथ आज हैं रंजीत चौधरी सर, जो केमिस्ट्री फैकल्टी हैं पोटेंशियल एंड कॉन्सेप्ट एजुकेशन में। सर ने 2013 में जेई एडवांस का एग्ज़ाम क्रैक किया था एंड 2017 में आफ्टर कंप्लीटिंग his engineering उन्होंने लगातार क्या किया है, नीट और जेई मेंस के जेई एडवांस के प्रिपरेशन में डेडिकेटेड रहे हैं। हर साल काफ़ी इंजीनियर्स एंड डॉक्टर्स सर ने प्रोड्यूस किया किया है। सो सर, स्वागत है आपका आज के हमारे इस शो में। तो क्या आप सजेस्ट करना चाहेंगे हमारे बच्चों को जो कि सेवनटीन का जिनका नीट का एग्ज़ाम है, हार्डली ट्वेंटी डेज़ के आसपास उनके नीट के एग्ज़ाम में बचा हुआ है और जस्ट उनका कल रिजल्ट निकला है। Over to you sir.
Thank you sir. तो कल हमारा हाई सेकेंडरी का रिज़ल्ट आया है और बहुत बच्चों ने अच्छा से अच्छा रिज़ल्ट किया है। तो मैं सारे बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, मगर लड़ाई अभी यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है। अभी जो है हमारा अगले महीना सत्रह तारीख को नीट का एग्ज़ाम है और उसके लिए हम फोकस रहेंगे। हाँ, अच्छा हुआ रिज़ल्ट बहुत पहले आ गया, जिसके वजह से हमारे ऊपर जो है बच्चों के ऊपर से जो है थोड़ा बहुत प्रेशर जो है रिलीज हो चुका है एग्ज़ामिनेशन रिज़ल्ट का। तो अब जो है बच्चे थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएँ और अच्छे से फोकस हो जाए अपने आने वाले अपकमिंग नीट के एग्ज़ाम के लिए। अब देखिए इस टाइम को हम कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इस टाइम को हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं कि जैसे कि अभी अभी हमने क्लास ट्वेल्व पढ़ाई करके आया है, आए हैं। तो क्लास ट्वेल्व अगर हम पढ़ के आए हैं तो क्लास ट्वेल्व से ज़्यादा रूबरू हैं हम, तो उसके जो टॉपिक्स हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो हम इजीली टैकल कर पाएंगे और इजीली जो है हम उसको सॉल्व कर पाएंगे। तो ज़्यादातर बच्चों के लिए यही अच्छा रहेगा कि क्लास ट्वेल्व का पोर्शन जो है, जो अभी अभी वो कवर अप किए हैं, उसको ही रिवाइज़ कर लें एक बार और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस वगैरह लगा लें नीट के। तो इससे उनको बहुत अच्छा एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा, जिससे उनको क्या होगा, एक आने वाला एग्ज़ाम जो है उसमें बहुत हेल्प होगा, ठीक है। और अगर देखा जाए कुछ बच्चों का रिज़ल्ट जो है बहुत अच्छा आया है, कुछ रिज़ल्ट जो है थोड़ा सा उनका परसेंटेज कम आया है, तो इसमें हम लोग को घबराने वाली कोई बात नहीं है।
हमारे पास जो है 50 परसेंट से ऊपर अगर हमारा मार्क्स है तो हम इंडिया के हर एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। अगर किसी बच्चों का 80 परसेंट आ रहा है, किसी बच्चे का 60 परसेंट आ रहा है, तो 60 परसेंट वाला भी एलिजिबल है, 80 परसेंट वाला भी एलिजिबल है। तो इस बात को लेकर के बच्चे टेंशन ना लें, बिल्कुल वो एलिजिबल है, बस वो फोकस रहे अपने अपकमिंग एग्ज़ाम में। लड़ाई तो अभी यहाँ से शुरू हुआ है, है कि नहीं? तो यहाँ पे जो है वो अब इस बात का चिंता छोड़ दे कि हमारा हाई सेकेंडरी में क्या परसेंट आया है क्या नहीं, बस वो फोकस रहें अपने अपकमिंग एग्ज़ाम में, ठीक है। Okay sir, thank you.
Okay, thank you sir, thank you very much for giving your precious time और हमारे बच्चों को आपने पाथ दिखाया। तो बच्चों, जैसा कि सर ने बोला कि लड़ाई तो अभी शुरू हुई है, ठीक है, और बिल्कुल भी डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप सिक्सटी परसेंट लाए हैं या एटी परसेंट लाए हैं, वो पल भर का ही हैप्पीनेस होता है सर। लेकिन आप जो है सो हर एक एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं, तो बिल्कुल भी अपने मोटिवेशन को डाउन करने की ज़रूरत नहीं है। पूरी एनर्जी के साथ लगे रहिए, इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कीजिए एंड we are hoping कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आपके अपकमिंग नीट एग्जामिनेशन में। और बिल्कुल वहीं क्या करना है, फोड़ देना है। नीट क्या करना है, फोड़ देना है। और आप बिलीव रखिएगा, विश्वास रखिएगा तो बिल्कुल फोड़ सकते हैं। और साथ ही साथ बच्चों, मैं आपको ये भी बोलना चाहूँगा कि किसी भी तरह के करियर काउंसलिंग के, किसी भी तरह के करियर गाइडेंस की आपको ज़रूरत है तो do not forget to visit Potential and Concept Education, we will feel very happy to serve you. ठीक है, जितना हो सकता है हमारा तो कोशिश यही होता है कि किसी बच्चे को मतलब लैक ऑफ नॉलेज के कारण, लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन के कारण किसी बच्चे का कुछ फ्यूचर में गड़बड़ ना हो। तो हम बिल्कुल आपके लिए एनी टाइम रेडी हैं। This is all for today. Thank you very much for listening. Bye bye.